दब्बू और डरपोक बच्चे का कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ाए? बहुत से फादर मदर इस बात से भी, बहुत से पेरेंट्स इस बात से भी दुखी रहते हैं कि उनका बच्चा दब्बू है, डरपोक है, किसी के सामने बोल नहीं पाता, थोड़ा शर्मिला है, दूसरे बच्चों को फेस नहीं कर सकता है, कुछ भी उसको बात कहते तो पल पल आंखों में आंसुओं का झरना बहता रहता है, कुछ भी बात कहते हुए रोने लग जाता है और हर वक्त शाई रहता है। क्लास में भी, बच्चों के साथ में खेलने में भी और अपने परिवार के लोगों के साथ में भी हमेशा दब्बू और डरपोक रहता है। बहुत से माँ बाप की ऐसी शिकायत होती है कि सर दब्बू और हमारा बच्चा दब्बू और डरपोक है, इसको कैसे इसको लोगों के सामने बात कर सके, ये डरपोक ना बने ये और चार बच्चों के साथ में अच्छी तरह से खेल सके। ऐसे बच्चों को ध्यान रखना। सबसे पहले तो उनके साथ में आप अपनी बॉन्डिंग मजबूत करें, अपने बच्चे के साथ में ऐसा रिलेशन बताए बनाए कि वो हर बात आपसे शेयर करें। अगर आप बच्चे से अपनी बॉन्डिंग अच्छी रखोगे ना तो बच्चे का कॉन्फिडेंस डेवलप होगा, बच्चे का सेल्फ कॉन्फिडेंस तो डेवलप होगा ही, साथ में वो आपके ऊपर भी कॉन्फिडेंस बढ़ाएगा। उसके लगेगा नहीं यार मेरे मम्मी पापा मेरे साथ हैं, मेरे मम्मी पापा एनी टाइम मेरे साथ खड़े रहेंगे। मतलब आपकी और उसकी जो बॉन्डिंग है ना, वो बॉन्डिंग मजबूत होनी चाहिए। एक फादर और सन के बीच में, एक मदर और डॉटर के बीच में एक बॉन्डिंग ऐसी होनी चाहिए कि जिससे उनको एक अपने आप पर फेथ हो और आपके ऊपर फेथ हो। बच्चे का हौसला बढ़ाए। बच्चा कुछ भी करता है, गलत करता है तो हो सक वो आप उसको डांट सकते। बच्चा कुछ करता है ना तो बच्चे का हौसला बढ़ा है। वो छोटी छोटी चीज़ें ही करता है। आप बहुत से लोग, बहुत सारे पेरेंट्स देखे होंगे, वो छोटी छोटी बातें करते हैं, बच्चे कुछ छोटी छोटी चीज़ें बनाते हैं तो वो देखते हैं यार ये क्या है यार ये क्या, लेकिन नहीं, वो छोटी छोटी चीज़ें कर रहे हैं ना तो उसके लिए वह चीज़ें बड़ी हैं। आप उसका हौसला बढ़ाइए कि नहीं यार तूने जो किया जो अच्छा किया, वेरी गुड, नेक्स्ट टाइम इससे और बेटर करना। हो सकता है कि वो चीज़ आपको इजी लगे, आपको लगे यार ये क्या किया, ये तो बिल्कुल नॉर्मल है, बिल्कुल इजी। वो आपके लिए इजी हो सकती है लेकिन बच्चे के लिए इजी नहीं है। अपने बच्चे का हौसला बढ़ाए, हर वक्त उसका कॉन्फिडेंस डेवलप करे और उसे ऐसी उसके साथ में उसको हर तरह से मजबूत करे, तभी बच्चा डरपोक और दब्बू होने से दूर हो जाएगा। अपने बच्चे की दूसरों से तुलना न करें। दूसरे के बच्चे क्या कर रहे हैं, कितने मार्क्स एग्जाम में ला रहे हैं, दूसरे के बच्चे कितने फॉरवर्ड हैं, अपने बच्चे की तुलना दूसरों से न करें। आप अगर बार बार अपने बच्चों की दूसरों से तुलना करोगे तो आपके बच्चे में हीन भावना पैदा होगी।
वो अपने आप को एक हीन भावना से ग्रसित कर लेगा। वो यूँ समझेगा, वो आप, वो अपने माता पिता के प्रति ईर्ष्या की भावना रख लेगा। वो तो यूँ कहेगा क्या है यार, मेरे मम्मी पापा हर वक्त दूसरों की प्रशंसा करते रहते हैं, बस मुझे तो हर वक्त क्रिटिसाइज ही करते रहते हैं। ऐसा कभी ना करें। अपने बच्चों की दूसरों के साथ में तुलना ना करें। अगर आप दूसरों के साथ में उनकी तुलना करोगे ना, तो हो सकता है आपका बच्चा हीन भावना से ग्रसित हो जाए और वह कुछ गलत भी कर बैठ सकता है अगर आप उसको दूसरों के साथ में उसकी तुलना करोगे। तो।